शाषिन के निर्देशों की तेहेत आज जब जुला धिकारी ने जुला स्पताल के निरिक्षन किया तो तमाम खामियाँ सामने आई डीम अंकित कुमार अगरवाल से वाड के मरीजों ने रविवार को मरीजों को खाना न दिये जाने की शिकायत की निरिक्षन के दुरान जिला स्वताल में 35 में से मातर 13 डॉक्टर ही उपस्तित मिले स्टोर में एकस्पायरी दवाईयां भी मिली और डॉक्टर द्वारा बाहर से दवाईय मंगाये जाने की भी बात सामने आई डीम ने बताया कि अनुपस्तित डॉक्टर का एक दिन का वेतन काटा जा रहा है स्टोर रूम में एकस्पायरी दवाईय मिली है और जो दो मरीजो के पास से बाहर की दवाईय मिली इनसे लगता है कि डॉक्टर सहब बाहर से दवाईय लिक रही है जिसमें कारवाई की जा रही है साफ सुफाई के लिए पी निर्देश दिये जा रही है रविवार को खाना ना मिलने की शिकायत पर कारेवाई की जा रही है कितने राखन मुझूद थे हैं किने जारा जीत आज बे दौरा लगबग 9 बजे जिला स्पताल का काश्मिक निरिक्शन किया गया वहाँ पर जो उनका अटेंडिंस रेजिस्टर था उसके अनुसार 35 डॉक्टर उपस्तित होने चाहिए थे लेकिन मौके पर 13 डॉक्टर उपस्तित मिलें दो थोड़े लेट से आये थे बाकी चिकित्सक में से कुछ चुट्टी में हैं और कुछ आन्ने जगा इमर्जेंसी डूटी में थे और कुछ लोग वहाँ पर उपस्तित नहीं मिलें तो उसके विरुद कारवाई की जा रही है उनका एक दिन का वेतन रोका जा रहा है इसके अलावा वहाँ पर मरीजों से कुछ समस्याओं की भी जानकारी मिली जैसे उनको टाइमली वहाँ पर खाना नहीं मिल रहा है तो उसका भी संज्ञान लिया जा रहा है उसके विरुद की कारवाई की जाएगी इसके अलावा सफाई के विशेश निर्देश दिये गए हैं, जो दवाई थी, दवाईयों का जहां से वित्रन कराया जा रहा था, वहाँ पे निरिक्षन किया गया, चेक किया गया कि दवाई कुछ expired तो नहीं रखी है, इस्टोर रूम में कुछ दवाईयां मिली जो expired थी, ज दवाईयों लेते वे पाए गया, तो उनके विरुद भी हम लोग कारवाईय का रहे हैं कि वहाँ के जिला स्पताल के डॉक्टरों ने बाहर से दवाईयों लिखी है, अज ये निरिक्षन के दौरान ये तब थे संग्यान में आया कि कल जो रवीबार था, उस दिन मरीजों वो खाना नहीं दिया गया, इसके विरुद की कारवाई की जाने है, इसके करमदाद।